हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं के दस्तावेश तक नहीं है इस बात से यह जाहिर होता है कि इस पूरे मामले भर में पूर ब्रश्टाचा नजर आ रहा है इस पूरे मामले की जाज कर रहे हैं पंचायत प्रचार अधिकारी के ऊपर भी कई सवाल निशान लगते जा रहे हैं जाज की गई तो उसमें थान सिं के उक्त भूमी के दस्तावेश नहीं थे तो दुकान निर्मान कैसे होने दी गई सवाल ये भी खड़ा होता है कि दुकान के पास बने पटवार घर के दस्तावेश काराले से कैसे गायब हो गए इस पूरे मामले पर जिला प्रश्टाचार को अंधेरे में रखकर जाज पूरे मामले को लेकर परिवादी जिला प्रशासन से न्याय की उमीद लेकर प्रशासन के कारयाले के चकर काट रहा है अब देखना यह है कि जिला प्रशासन के इस पूरे मामले को गंबीता से लेती है या ठंडे बस्ते में डाल देती है ग्राम बंजद की सरकारी बूमियों को बेचा गया है इनके किलाब आप क्या एक्सम है उनके किलाब में हमने नौरिष निकाला है उसके अब्धी पूरे होने के बारे में हम मुगतमा बेचा गया है ग्राम बंजद के शेत्र में ऐसे वेक्ति जो पंजद की इना अनुमदी से अवेद निर्मान ग्राम बंजद के आबादी को पूमियों कर अवेद निर्मान जो करते हैं उनके खिलाब पंजद दौरा निमनों से नौरिष जारी कर और उसे किसी प्रकार कोई लिकित में सुष्ट में मंगा कर कि आपके इस जमीन संदी को रिष्ट्री या पट्टा कोई है या नहीं अगर वेर्थी तीन दीन के अंदर कोई पंजद कोई लिकित में सुष्टिस नि करता है तो वो सवत्य ही अवेद निमान जाता है और अवेद निमान पंजद दौरा जिराम बंजद बैटन प्रकार लेकर उनको अटाने की करवाई और उनके खिलाब मुक्तमीर की करवाई सिरोही से जागर टीवी की रिपोर्ट